चीन का जवाब देने के लिए तैयार है भारत्य सेना उत्राखंड में देखिए भारत्य सेना की ताकर भारी बर्बारी के बीच सरहत पर डटे जमान माइनस 10 डिगरी ताप्तमान में भी तैयार है हम लदाक में चीनी सेना के साथ तनाव जारी है भारत्य सेना हो या भारत सरकार भारत चीन का मुकाबला करने के लिए हर फ्रंट पर तैयार है फिर चाहे कूटनी तिक कदम उठाने हो या फिर सेन्य कारवाई करनी हो हम तैयार है चीन के चालबाजे को आखते हुए भारत्य सेना के जाबाज हर फ्रंट पर तैयार है लदाक में पैदा हुए हालातों को देखते हुए भारत्य सेना लदाक से लेकर हिमाचल, उत्राखंड और अरुनाचल तक मुस्तैद है इस बीच उत्राखंड में हमारे सयोगी मंजीत नेगी जोशिमट के पास की फोवर्ट पोस्ट पर पहुँचे भारते सेना के जवान चमोली में चीन से लगने वाली सरहत पर कैसे माइनस 10 डिगरी तापमान का सामना कर रही है ये तस्वीर देखते ही बनती है खास बात यह है कि चालबा स्ट्रीन के खिलाव हर मोर्चे पर जवाब देने के लिए ये सैनिक हर रोज पेट्रोलिंग करते हैं और साथ ही खास माउंटेन वार्फेर ट्रेनिंग भी लेते हैं बरफीले पहाड़ों में माउंटेन वार्फेर की तैयारियां और इस वक्त भारते सेनिक ये खुपड़ी खास ऑपरेशन सब्वाब दुश्मन के लागे में हलिकॉप्टर के जरीर स्लीदरिंग के जरी ऑपरेशन को अंजाम देना हो किस तहा से दिया जाता है स्कीन के उपकरण इनका परस्टर बैपन लोड हतियार पूरी तहर से ये जवान एकिप्ट है और इस वक्त जब लद्दाख सरहत पर भारतों चीनी सेनों के बीच तनाव चल रहा है सीमा सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इस वक्त उचे बरफिले पहाडों में ये सेना की तनाती की गई है बारी बरबारी के बीच कटे नहलातों में उचे पहाडों पर ये जवान डटे है शुन्ने से दस जिगरी नीचे के तापमान में सेना के जवान हर तरह के हालात से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है चीन हो या तापमान हर तरह के हालातों से निपटने के लिए तयार है हमारे भारते जवान और हर दिन इसके लिए शारेरी का भ्यास भी करते हैं चमूली सरहत से मंजीत नेगी की भारत तक के लिए एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट झाल करते हैं